U P में सपा बसपा का गठबंधन होने के बाद कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी से जब पूछा गया था कि कांग्रेस को छोड़ करके ये गठबंधन हुआ है, तो उन्होंने कहा था कि हम यूपी में चौंकाने वाले नतीजे देंगे और उस समय इतना कह करके वो रह गए थे। लेकिन अभी जो कांग्रेस ने प्रियंका गांधी को महासचिव नियुक्त करके और पूर्वी उत्तर प्रदेश का प्रभारी बनाया है, उससे एक तरह से कांग्रेस ने पूरा चुनावी माहौल बदलने की कोशिश की है। क्या है इसके पीछे कांग्रेस की रणनीति, मैं आपको बताऊंगा। मैं हूं विद्याशंकर तिवारी, इंडिया न्यूज़ के डिजिटल चैनल इन खबर के लिए। दरअसल प्रियंका गांधी के राजनीति में आने को लेकर के काफ़ी दिनों से अटकलें चल रही थी और बात यह भी आ रही थी कि क्या सोनिया गांधी की जगह वो रायबरेली से चुनाव लड़ेंगी। तो माना ये जा रहा था कि कांग्रेस के जो रणनीतिकार हैं वो प्रियंका गांधी को आगे करके एक चुनाव जीतना चाहते हैं, इसलिए वो उचित समय का इंतजार कर रहे हैं। लेकिन दो हज़ार उन्नीस के चुनाव को लेकर के एक तरफ महागठबंधन, दूसरी तरफ मोदी के नेतृत्व में जो एन डी ए बना है, उसके बीच में कांग्रेस ने जो ये पहल की है कि प्रियंका गांधी को महासचिव बना करके और यूपी की राजनीति में उतार दिया है, उससे यूपी और देश की सियासत पे बहुत बड़ा फर्क पड़ने वाला है और आगे के नतीजे भी इससे प्रभावित होने हैं, क्योंकि प्रियंका गांधी में लोग इंदिरा गांधी का अक्स देखते हैं और जो उनका चाल ढाल, बोल चाल, चेहरा है वो काफ़ी हद तक इंदिरा गांधी से मिलता है। इसलिए बहुत दिनों से ये मांग हो रही थी कि प्रियंका गांधी को राजनीति में लाया जाए। तो जो प्रियंका गांधी का एक समर्थक वर्ग है, एक सपोर्टर्स हैं, उनको इससे काफ़ी सुकून भरी खबर मिली है और निश्चित रूप से प्रियंका गांधी के आने से यूपी के परिदृश्य पे बदलाव होगा। बहुत सोच समझ करके कांग्रेस ने पूर्वी उत्तर प्रदेश का उन्हें प्रभारी बनाया। इसके साथ और भी कई अपॉइंटमेंट्स हुए हैं। अशोक गहलोत को जैसे उस पद से, जो संगठन महासचिव थे, उस पद से छुट्टी देकर के उनकी जगह पे दूसरे किसी वेणुगोपाल लाए गए हैं और कई चेंजेज हुए हैं। लेकिन इसमें जो है सबसे ज़्यादा जो महत्वपूर्ण चेंजेज हुआ है वो प्रियंका गांधी का है। अब देखते हैं कि जो कांग्रेस ने तुरुप का इक्का चला है प्रियंका गांधी को पूर्वी उत्तर प्रदेश का प्रभारी बना करके, वो सिर्फ पूर्वी उत्तर प्रदेश तक नहीं रहने वाला, फिर वो आसपास के जो राज्य हैं उस पर, जैसे बिहार है, उस पर भी फर्क डालेगा। और ये भी उसमें क्लियर किया गया है अपॉइंटमेंट में कि प्रियंका गांधी फरवरी के फर्स्ट वीक में अपना चार्ज संभालेंगी। तो इसका मतलब ये है कि एक हफ्ता उनको टाइम दिया गया है सोचने समझने और अपनी स्ट्रेटजी बनाने के लिए, ताकि जब वो मैदान में उतरें तो पूरे जो है वो तैयारी के साथ उतरें। जो भी इसमें अपडेट होगा मैं आपको बताऊंगा। आप हमारा यदि आपको ये हमारा वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट बॉक्स में जा कर के अपना सुझाव जरूर लिखें। Thank you.